Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Chhattisgarh women's T twenty cup की बात करेंगे। मैच होगा यहाँ पर बंगाल वुमन और केरला वुमन के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरा कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ से वर्ल्ड कप के वीडियो मिलेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर, अ, E C S, अ, टी टेन इंटरनेशनल भी शुरू हो गए, उसको भी कवर करेंगे। तो बहुत सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लो। साथ ही में आप लोग ने अभी तक हमारे telegram channel को Join नहीं किया तो टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो की अपडेट, लाइनअप की अपडेट, बैटिंग ऑर्डर्स, इसके साथ साथ यहाँ पर जो प्लेयर आखिर में ऐड होते हैं उनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स दिए जाते हैं। और इसके साथ साथ सबसे लास्ट में आपको हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो भी आपको फ्री में प्रोवाइड की जाती है। तो telegram channel से अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा। लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को Join करना रहेगा। बात करते हैं हम लोग यहाँ पर इस मैच की, जो कि सुबह में 9 बजे शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम रायपुर में खेला जाएगा। मेरे को यहाँ पर ना इंटरनेशनल मैचेस भी होती है, वहाँ पर, अ, मुकाबले काफ़ी हाई स्कोरिंग देखने को मिले थे, लेकिन यहाँ पर इतने अच्छे रन्स नहीं बन रहे। हालांकि 130, 140 के आसपास यहाँ पर रन्स बने जरूर है, लेकिन कई बार और मैक्सिमम टाइम यहाँ पर अंडर 100 देखने को मिले, मैक्सिमम टाइम। इवन कई बार तो यहाँ पर 40-50 के अंदर टीम निपट जाती है, तो उस, उस लेवल के स्कोर भी देखने को मिले। लेकिन एक्सेप्टेशन हमारी फिर भी यहाँ पर 110 120 रन के आसपास की है, क्योंकि उस लेवल के ही स्कोर बन रहे हैं। चेजिंग की बात की जाए तो 11 मैचेस टोटल हो चुकी है, जिसमें से 6 बार पहले बैटिंग करते हुए टीम ने जीती, 5 बार यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो यहाँ पर तो टॉस का कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, लेकिन शुरुआत क्या हुई, शुरुआत में यहाँ पर, अ, पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज था, लेकिन पिछले कुछ मैचेस की बात की जाए तो यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहा है। तो आंकड़े डेली चेंज होते रहे हैं, तो I think यहाँ पर टीम टॉस जीत कर शायद यहाँ पर पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम, अ, बंगाल वुमन की। 3 मैच खेली, 2 जीती, 1 हारी। ओपनिंग में मीता पॉल और तिथि स्वपन दास ने ओपनिंग करवाया। अभी देखो मीता पॉल, अ, पहली मैच के अंदर दौरान हमारी वाइस कप्तान थी, दूसरी मैच के दौरान भी थी और लास्ट मैच के दौरान भी थी। पहली दोनों मैच के अंदर थोड़ा सा यहाँ पर अप एंड डाउन जरूर आया, लेकिन लास्ट मैच के अंदर मुकाबला इन्होंने वन साइडेड करवाया, क्योंकि इनके ऊपर ज़्यादातर किसी को भरोसा नहीं था। किसके ऊपर था वो मैं आपको आगे बताता हूँ। लेकिन लिटरली इस प्लेयर को हमने लिया भी, इनको वाइस कैप्टन किया भी पहली दोनों मैच के अंदर, भले ही कुछ नहीं किए, लेकिन लास्ट मैच को हमारा पूरा वन साइडेड करवाया है। और इस मैच के लिए भी मैं इनको कप्तान वाइस कैप्टन जरूर सजेस्ट करूँगा। मैंने आपको यहाँ पर बताया था, देखो इनका दिन रात यहाँ पर 40-50 रन की पारी आराम से खेल सकती है और उन्होंने उसी मैच के दौरान 65 कर लिए। इसके साथ तिथि स्वपन दास दिखे, जहाँ पर इन्होंने 5 रन भी किए, साथ में 2 ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई, जहाँ पर विकेट लेस रही। और देखो यहाँ पर इनकी डोमेस्टिक लेवल, अ, मतलब ये थोड़ा सा यहाँ पर अप, अपर है। डोमेस्टिक लेवल का मतलब यहाँ पर लोकल लेवल की जब मैच खेली, मैं डोमेस्टिक शब्द यूज़ नहीं करूँगा, मैं करूँगा लोकल लेवल की, क्योंकि बंगाल वुमेन्स टी ट्वेंटी जब भी होती है ना तब वहाँ पर इनका परफॉर्मेंस कुछ अलग लेवल का होता है। हालांकि बैटिंग से ऊपर नीचे होता रहेगा इनका, लेकिन बॉलिंग शायद हर मैच के दौरान पूरी करवाएंगी। अच्छी विकेट टेकर गेंदबाज है, वैसे भरोसा कर सकते हैं। सुजाता ने दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई जहाँ पर विकेटलेस रहे और दस मैच के अंदर छः विकेट है, लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट। इसके साथ बाद तनुश्री सरकार जो कि अभी तक तीनों ही मैच के दौरान काफ़ी अच्छा कर रही है, तो डेफिनेटली इनको तो हमें लेके जाना। हालांकि बैटिंग से एक बार ये ऊपर भी खेल चुकी है, जहाँ पर इकतालीस भी किए इन्होंने, लास्ट मैच के दौरान चौंतीस भी किए। इसके अलावा से प्रियंका बाला जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, प्लेयर काफ़ी अच्छी है नो डाउट। लास्ट मैच के दौरान पाँचवें नंबर पर खेली, इसके पहले इससे भी नीचे खेली थी। इनका कोई कंफर्म नहीं बैटिंग ऑर्डर, लेकिन जहाँ मौका मिलेगा यहाँ पर रन ये अच्छे खासे कर सकती है। चाहो तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके लिए चॉइस बन सकती है। इसके अलावा यहाँ से पवित्र राणा, ये भी अच्छी प्लेयर है, अच्छी ऑलराउंडर है, लेकिन इनको ना बैटिंग से ज़्यादा कुछ कर आ, मौका मिल रहा है और ना ही बॉलिंग तो इन्होंने अभी तक तीनों मैच के दौरान करवाई ही नहीं है। इसके साथ भाई ऋषिता निदानी बासु, ये भी ओके ओके रहेंगी, काफ़ी नीचे खेलती है। स्मॉल लीग के लिए I think अभी के लिए इनको लेके जाना थोड़ा सा यहाँ पर खतरा रहेगा। अभी देखो पायल वखारिया की बात की जाए, ये गेंदबाज हर मैच के दौरान ओवर्स करवा सकती है। लास्ट मैच के दौरान दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई। तो लास्ट मैच के दौरान ना इस टीम ने कुछ सात या आठ गेंदबाज यूज करे थे, मैं सारे गिना देता हूँ आपको आगे। आ, बाकी पायल वखारिया का रिसेंटली फॉर्म कुछ खास है नहीं, तो इनको तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। लेकिन सुस्मिता गांगुली जो कि ज़्यादातर पब्लिक की लास्ट मैच के दौरान कप्तान थी, पिछले दोनों मैच के अंदर विकेट ले रही है। कप्तान इसलिए थी क्योंकि पहली मैच के दौरान तीन विकेट निकाली थी। आपके लिए एक जानकारी के बता दूं, पहली मैच के दौरान तीन विकेट निकाली थी, इसके बावजूद ये पिछले दोनों मैच के दौरान हमारी टीम का हिस्सा ही नहीं है, क्योंकि मुझे भरोसा है, क्योंकि हालांकि भले अच्छी प्लेयर है, यहाँ पर पूरी वॉश करवा रही है, लेकिन इनका पिछला टूर्नामेंट काफ़ी ख़राब गया था और उसी के बेसिस पर मैंने दोनों मैच के दौरान नहीं लिया। Saika Ishaque as a player के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की सेफ चॉइस है। बाकी प्रणव एच भी अभी तक दोनों ही मैच के दौरान हमारी टीम का हिस्सा रही है और दोनों मैच के दौरान हम लोग मतलब आगे भी इनको लेके जाएंगे। यहाँ पर बात की जाए तो स्टार्टिंग ओवर्स की, तो S day T Das death overs में यहाँ पर प्रणय एच, साइका इशाक, इसके अलावा बेंच में से कोई खेलेगी तो इनके रिकॉर्ड और स्टैट्स मिलेंगे आपको टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ज्वाइन करना है। आगे पर केरला वुमन ने बात करते हैं, उनका था तीन मैच हुए, तीनों मैच हारी है। हालांकि एक्सेप्टेशन मेरी बहुत हार्ड थी इनसे, काफ़ी अच्छी टीम है, लेकिन आ, कुछ प्लेयर है जो कि अच्छे फॉर्म में नहीं है और उसी के बेसिस पर यहाँ पर इनको तीनों मैच के दौरान हार का सामना करना पड़ा है। थैयल सनी जो कि अभी तक तीनों ही मैच के दौरान हमारी टीम की कप्तान रही है और इस मैच के दौरान भी हमारी टीम के कप्तान या वाइस कप्तान ही रहेगी। यहाँ पर आज मैं तीन प्लेयर के बीच में थोड़ा सा कन्फ्यूज जरूर हूँ, एक थैयल सनी, साइका इशाक और मिता पॉल। तो देखते हैं हम लोग आगे जब टीम बनाएंगे तब बात करेंगे। बाकी शिबू यहाँ पर ओपनिंग किए, एक रन किया, फॉर्म यहाँ पर कुछ खास है नहीं, लेकिन पिछला टूर्नामेंट के लिए काफ़ी अच्छा गया है, लेकिन वो लेवल अलग है ना यार, उसका लेवल और इसका लेवल काफ़ी अलग है। Mridula V S very important pick, even ज़्यादातर पब्लिक इनके ऊपर भी कप्तान वाइस कैप्टनशिप का रिस्क ले सकती है, ध्यान में रखिएगा। अखिला पोन्नुकोटन नो डाउट काफ़ी अच्छी बल्लेबाज है, लेकिन रिस्क आपको जो लेना पड़ेगा वो बैटिंग सेक्शन से ही लेना पड़ेगा। तो पोन्नुकोटन को अभी तक हमने लिया नहीं है, बाकी ये कभी भी बड़ा एडवांटेज दे सकते हैं। काफ़ी अच्छी क्लास प्लेयर है, बैटिंग काफ़ी अच्छी करवा लेती है, चाहो तो रिस्क ले सकते हैं। दृश्य अभी ओके ओके रहेंगी, इसके अलावा ऐसे सदानंदन जो कि अभी तक तीनों ही मैच के दौरान हमारी टीम का हिस्सा रही है और इनको मैं आगे भी लेके जाऊंगा। इवन पहली मैच जब हुई थी तब अक्षय सदानंदन हमारी टीम की वाइस कप्तान थी। इनको क्यों किया था? क्योंकि ये बैटिंग के साथ ओवर्स करवाएगी, ऐसी मेरी एक्सेप्टेशन थी, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। सयुजा सलीलन ओके ओके जीएल में लेना है। बाकी James Keerthi very important pick, इनको ड्रॉप नहीं करना है। लास्ट मैच के दौरान एक बहुत सारे प्लेयर्स मतलब बहुत सारे मेरे ओपोनेंट की वाइस कैप्टन थी, अच्छा लगा उनको देख के, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पर इन्होंने चार विकेट निकाले इनका सिलेक्शन भी काफ़ी कम था और I think यहाँ पर तीस चालीस परसेंटेज भी सिलेक्शन नहीं था और पूरा मुकाबला वन साइडेड कराया था इन्होंने। और इसके बाद यहाँ पर पब्लिक इनको कप्तान वाइस कैप्टन करती है, हालांकि कर सकते हैं। ये बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करवा लेती है, जब भी मौका मिलेगा तब यहाँ पर बैटिंग से भी चालीस पचास रन कर सकती है, उस लेवल की प्लेयर है, लेकिन एक्सेप्टेशन वैसे नहीं, बीस पच्चीस रन की रखेंगे। दर्शना मोहनन अच्छी ऑलराउंडर है, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी करवा लेती है, लेकिन यहाँ पर इनकी दाल अभी तक गली नहीं है। सुकुमार सूर्या ने लास्ट में उन्होंने की ओवर्स की गेंदबाजी करवाई और इनका रिसेंटली फॉर्म ठीक ठाक है। बाकी प्लेयर कभी भी दो चार विकेट निकाल सकती है, पूरी ओवर्स करवाएगी तो डेफिनेटली यहाँ पर पूरी ओवर्स करते हुए विकेट निकाल सकती है। सेम चीज़ यहाँ पर सांद्रा सुरेंद्र, तो इनके पास भी बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शन है। यहाँ पर देखो एक दो तीन चार <clears throat> यहाँ पर पाँच छः छः गेंदबाजों ने ओवर्स करवाई थी। और बंगाल वुमेन्स की बात की जाए तो यहाँ पर एक दो तीन चार यहाँ पर पाँच छः सात आठ आठ गेंदबाजों ने ओवर्स करवाई थी। तो ये दोनों ही जो टीम है उनके पास, दोनों ही टीम के पास बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शंस है, तो दोनों ही टीम यहाँ पर शायद यहाँ पर अगली मैच के दौरान भी छः से सात गेंदबाज यूज कर सकती है और वहाँ पर हमारा जो गेम है वो थोड़ा सा यहाँ पर रिस्की हो सकता है। क्या हो सकता है अभी के लिए टीम, अभी देख लेते हैं हमारी डेमो पिंक क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से सीबू एमपी हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। इसके अलावा से बैटिंग सेक्शन से अक्षय को लिए यहाँ पर कुछ चीज़ें जो आप कर सकते हैं, क्या तो सबसे पहले पोन्नो कोटन। देखो आ, मतलब हर बंदे की ना एक दिन होता है, वहाँ पर देखो इनका दिन रहा तो यहाँ पर पारी खेल सकती, इनके पास यहाँ पर काबिलियत है पूरी, चाहो तो रिस्क ले सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर थैयल सनी, मिता पॉल, सौरव गांगुली, <laughs> तो सुस्मिता गांगुली, तिथि स्वपन दास, इनको मैंने क्यों दिया क्योंकि ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाएगी, दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाएगी। आप लोग चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि लास्ट मैच के दौरान कुछ किया नहीं है, लेकिन एक्सेप्टेशन है हमारी। James Keerthi very important pick. Bowling section से यहाँ पर साइका इशाक, श्रेयसी प्रणय एच, मृदुला सुरेश और यहाँ पर तनुश्री सरकार। तो यहाँ पर जो मैंने रिस्क तन, यहाँ पर स्वपन दास के ऊपर लिया है, आप लोग इनको रोटेट करते हुए यहाँ पर दर्शना या तो सूर्या, सूर्या भी यहाँ पर पूरी ओवर्स करवा सकती है। सांद्रा ने लास्ट मैच के दौरान तीन ओवर्स की गेंदबाजी पूरी करवाई थी, इसके अलावा से बैटिंग सेक्शन से ले सकते हैं। तो जो आपको रिस्क लेना है ना, यहाँ पर इस प्लेयर को हटा के ले सकते हैं, या फिर गांगुली को भी हटा सकते हैं, भले ही सिलेक्शन ज़्यादा रहा लेकिन पिछली दोनों मैच के दौरान हम लोग हटा रहे हैं। टीम के कप्तान थैयल सनी, वाइस कैप्टन मिता पॉल रहेंगे, इनको आप लोग रोटेट भी कर सकते हैं। कप्तान मिता पॉल को करके यहाँ पर थैयल सनी को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर साइका इशाक, ये रहेगी एवरग्रीन क्योंकि ये इंटरनेशनल प्लेयर है, टीम इंडिया के लिए खेल रही है और एक्टिव है।
खेल चुकी है नहीं है, ये एक्टिव है यहाँ पर। हालांकि अभी तक वर्ल्ड कप में इनको चांस नहीं मिला, लेकिन इसके पहले सारी जितनी भी टूर्नामेंट हुई यहाँ पर टीम इंडिया की टी ट्वेंटी जितनी भी टूर्नामेंट हुई सारी सीरीज टूर्नामेंट के दौरान ये हाजिर थी, मतलब टीम में थी, खेली भी है। बाकी देखो ये टीम रहेगी, इसमें लाइनअप के बाद अगर कोई चेंजेस रहता है तो उसके आखिरी अपडेट के साथ आखिरी हमारी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम आपको telegram channel पर दी जाती है, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, उसी लिंक से ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और यूट्यूब चैनल को Subscribe से कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।